नमस्कार, Haryana 24 न्यूज़ पर आपका स्वागत है। जमुनानगर के अंदर पहुँचे।
रहा हूँ मैं। ये लोग तो कुत्तों की नसबंदी में भी सोलह करोड़ रुपए का घपला कर चुके हैं। हरियाणा प्रदेश के अंदर सोलह करोड़ करोड़ रुपए कुत्तों की नसबंदी में ये लोग खा चुके हैं। लोगों ने, भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने नौ साल की कामयाबी को गिनाया और इसको बताया कि नौ साल बेमिसाल। लेकिन मैं कहना चाहूँगा कि भारतीय जनता पार्टी के लोग नहीं है, भारतीय चोर पार्टी के लोग हैं। ये नौ साल बेमिसाल नहीं, नौ साल चोरों के साल।
नमस्कार, Haryana 24 न्यूज़ पर आपका स्वागत है। जमुनानगर के अंदर पहुँचे हैं क्योंकि एक अखबार की आपको दिखाते हैं, जमुनानगर केसरी के नाम से आप देख सकते हैं। और यहाँ पर एक हेडिंग है, मोटे मोटे अक्षरों में हेडिंग है कि नौ साल बेमिसाल मनोहर सरकार ने किया कमाल, शिक्षा मंत्री ने गिनवाई उपलब्धियाँ। तो इन्हीं उपलब्धियों के साथ में हम यहाँ पर आए हैं, भारतीय किसान यूनियन से जो है प्रवक्ता हैं साहब सिंह गुज्जर। तो इन्हीं से सीधी बात करते हैं कि आखिरकार इनका जो ये दिया गया है इतने मोटे मोटे हेडिंग में, इनका क्या इसके ऊपर प्रतिक्रिया है, इन्हीं से बात करते हैं। सर, हमारे चैनल पर स्वागत है। सर
जी, सबसे पहले सभी को नमस्कार। और मैं जहाँ तक बताना चाहूँगा, कल हरियाणा के अंदर इन लोगों ने, भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने नौ साल की कामयाबी को गिनाया और इसको बताया कि नौ साल बेमिसाल। लेकिन मैं कहना चाहूँगा कि भारतीय जनता पार्टी के लोग नहीं है, भारतीय चोर पार्टी के लोग हैं। ये नौ साल बेमिसाल नहीं, नौ साल चोरों के साल, नौ साल घोटालों के साल, नौ साल भ्रष्टाचारियों के साल साबित हुए हैं जनता के लिए। कारण क्या है कि ये जो कल बैठकर हर प्रदेश कार्यालय के जिला कार्यालय पर बैठकर इन्होंने एक गुणगान किया, झूठा गुणगान किया है। मैं जहाँ तक यमुनानगर की बात करूँ, यमुनानगर के अंदर कल यहाँ के मंत्री, विधायक, मेयर और भाजपा के जिला अध्यक्ष ने बड़ी-बड़ी बातें बनाई कि ये नौ साल बेमिसाल हैं। लेकिन मैं उनसे पूछना चाहता हूँ कि सबसे पहले तो आप जहाँ पर बैठकर इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को कर रहे थे, वो आपका कमल केंद्र नहीं, वो लूट का केंद्र है। जनता से लूटे गए पैसे से बना हुआ लूट केंद्र है। और ऐसे लूट के अंदर आपकी भाजपा पार्टी के कार्यालय, जब नौ साल पहले आपके पास बैठने के लिए कुर्सी नहीं थी, तो इतने बड़े-बड़े फाइव स्टार होटलों के बराबर ऐसे कार्यालय कहाँ से आए? इसलिए नौ साल बेईमानी के साल, लूट के साल पैदा हुए हैं। और रही बात, मैं आंकड़ों के साथ बात करता हूं। आपने हरियाणा प्रदेश में या केंद्र सरकार ने किसान को, देश के किसान को, व्यापारियों को, गरीबों को, जनता को क्या दिया आपने? जहां तक मैं किसानों की बात करूं, पिछले नौ साल के अंदर गन्ने का रेट मात्र साठ पैंसठ रुपये बढ़ाया गया, जबकि बिजली, डीजल, पेट्रोल और खाद दवाइयों के रेट कई गुना बढ़ चुके हैं। उसके अलावा आज धान की बात करते हैं, धान को लेकर नौ साल पहले कहीं पर भी गेट पास, कहीं पर भी इस तरह की पाबंदियां नहीं थी, पोर्टल नहीं थे, तब भी देश का किसान का धान छः हज़ार, साढ़े छः हज़ार रुपये प्रति क्विंटल बिका करता था। लेकिन आज वही धान सड़कों पर पड़ा हुआ है। उसके लिए लड़कर किसान अपने रेट ले रहा है और अपनी फसल को बिकवाने का काम कर रहा है। इसलिए नौ साल बेईमानों के साल पैदा हुए हैं। और रही बात भ्रष्टाचार की, ये लोग कहा करते थे, पहली बार जब आए थे, नौ साल पहले आए थे कि हम भर्ती जब भी होगी कर्मचारियों की, पर्ची और खर्ची सिस्टम को बंद करने जाएंगे। ये जो पर्ची लेकर खर्ची लेकर नौकरियां लगाई जाती है, इसको बंद करने का काम करेंगे। लेकिन इन बेईमान लोगों ने पर्ची खर्ची बंद करने की बजाय बंद करने के साथ इन्होंने पर्चा और खर्चा लेकर आए हैं। पर्चा खर्चे का मतलब पर्चा खरीद लो और खर्चा दे दो। इन बेईमानों के 9 साल के अंदर भर्ती जितनी भी जितनी परीक्षा पास ली गई है, 40 बार परीक्षा लीक हुई है। इसका मतलब ये बेईमान लोग हैं, इनके पैसे सूटकेस में पकड़े गए हैं, नौकरियां बिकती हुई पकड़ी गई हैं। इसलिए ये किस मुंह से 9 साल बेमिसाल होने का नाम या कहने का नाम दे रहे हैं। और यहाँ का मुख्यमंत्री खुद घोटालों में शामिल है। कितने घोटाले इस सरकार के अंदर हुए, 9 साल के घोटाले अगर गिनाना चाहूँ तो गिनती नहीं कर पाओगे। यहाँ का मुख्यमंत्री जमीन घोटाले में शामिल है, रजिस्ट्री घोटाले में शामिल है, इसके अलावा धान घोटाला हुआ है, इसके अलावा सरकारी बसों की खरीद का घोटाला हुआ है, इसके अलावा कितने घोटाले हैं, शराब घोटाला हुआ है 900 करोड़ रुपए का। ये इसके जिम्मेदार ये झूठे लोग, ये भारतीय चोर पार्टी के लोग जो बकवास करते हैं, इनके ऊपर आरोप लगे हुए हैं। मैं पूछना चाहता हूं, यहाँ के मुख्यमंत्री से पूछना चाहता हूं, जो कहता था कि मैं तो बहुत ईमानदार हूं, खिचड़ी खाकर गुजारा करने का काम करता हूं, और मुझे लगता है उसने पूरे हरियाणा की खिचड़ी बनाकर खाने का काम किया है। ऐसे मुख्यमंत्री पर जब आरोप लगते हैं तो इनको जवाब देना चाहिए, 9 साल में कितनी लूटपाट की है, कितना खाया है, कितना इन्होंने देश का पैसा बर्बाद किया है। और यहाँ तक कि मुख्यमंत्री के ऊपर खुद उसके ओएसडी जवाहर सिंह यादव हरियाणा के अंदर, गुड़गांव के अंदर, जिस पर 5000 की बेनामी प्रॉपर्टी बनाने का आरोप लगा है, सीधा सीधा आरोप मुख्यमंत्री के ऊपर लगता है। इसलिए ये लोग झूठी शान के लेकर, झूठी बातों को लेकर जनता के सामने आते हैं, जनता बर्दाश्त नहीं करेगी। और बताना चाहूँगा, यहाँ के मुख्यमंत्री के अलावा यहाँ के मंत्री को, विधायक को, मेयर को, ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके आप लूट के अंदर में बैठ के करते हैं, यहीं तक कीजिए, बाहर किसी गली पे, कहीं चौराहे पे, कहीं लोगों के बीच में इस तरह की बातें ना कीजिए, नहीं तो जूते खाने का रिकॉर्ड टूट जाएगा। आज आप बात करते हैं कि हमारे विकास का काम किया है, हमने आपने विकास का काम किया है, आपने भ्रष्टाचार में विकास का काम किया है, आपकी बेईमानी का विकास हुआ है, आपकी चोर बाजारी का विकास हुआ है, खनन की चोर बाजारी में विकास हुआ है, हर कदम पर भ्रष्टाचार है इनके। आप किसी ईंट को उखाड़ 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 कर देखेंगे तो वहाँ भी भ्रष्टाचार मिलेगा। इसलिए बेईमानों की सरकार है, चोरों की सरकार है, इनको लोग सबक सिखाने वाली है और आने वाले टाइम में जनता इनसे हिसाब लेगी।
सर, आप तो कह रहे हैं कि बेईमान की सरकार है, सब तरह इस तरह से बता दिया, लेकिन सरकार गिनवा रही कि हमने हाईवे के जाल बिछवा दिए गए हैं, विद्युत विभाग में कहीं कार्रवाई अच्छी हुई हैं और काफ़ी सारी अपनी उपलब्धियां गिनवा रही हैं, इनके बारे में क्या कहोगे?
देखिए, इनके बारे में जनता जवाब देने का काम करेगी। जब से पहले, आज देखिए 9 साल पहले एक गैस सिलेंडर का रेट क्या था, वो 3 गुना बढ़ चुका है। इसके अलावा डीजल पेट्रोल के रेट कई गुना हो चुके हैं। इसके अलावा जनता परेशान है, मजदूर परेशान है, गरीब परेशान है और घोटालों पे घोटाले होने जा रहे हैं और किए जा रहे हैं, घोटाले इनके द्वारा किए जा रहे हैं। लेकिन आप कह रहे हैं हाईवे बिछा दिए, ये बिछा दिए, ये समय की देन है। लेकिन इसके बावजूद भी आप यमुनानगर के चारों तरफ के हाईवे देखकर बताइए, कौन सी सड़क टूटी नहीं हुई है, कौन सी सड़क में घोटाला नहीं हुआ। हर रोज़ यहाँ के ठेकेदार, जितने ये ठेकेदार हैं, मैं तो कहना चाहूँगा कि इन्होंने सिस्टम ही हाईजैक कर लिया है।
आज इनका रिकॉर्ड उठा के देखिए, इन सड़कों को बनाने वाले ठेकेदार, गलियों को बनाने वाले ठेकेदार ये खुद बन चुके हैं। अपने नाम से फर्में नहीं बनाई इन्होंने और उसी फर्म से ये ठेके लेकर ये घोटाले का काम करने जा रहे हैं। और सबसे ज़्यादा घोटाला कहाँ हुआ है? नगर निगम के घोटाला हुआ है। मैं तो कहना चाहूँगा आंकड़ों की बात है, यहाँ हरियाणा प्रदेश के अंदर अगर बात करें हम, हरियाणा प्रदेश के अंदर यासी कंपनी को असेसमेंट ठीक करने का ठेका दिया गया था, जिसमें करोड़ों रुपए का घोटाला हुआ। वो यासी कंपनी किसकी थी? वो यासी कंपनी भारतीय जनता पार्टी के लोगों की थी, उसके खिलाफ कार्रवाई करने का काम आज तक नहीं किया गया। इसके अलावा लोग असेसमेंट ठीक करने के लिए जाते हैं, असेसमेंट ठीक करने के लिए अवैध वसूली की जाती है, जबकि दूसरी तरफ यही मेयर, यही विधायक और यही मंत्री कॉलोनियां काटने में लगे हुए हैं। कॉलोनियां, अवैध कॉलोनियां काटकर देश की जनता को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है। और ये जितनी सड़कें हरियाणा के चारों तरफ आप देखना, जहां से भी आप यमुनानगर के अंदर भी आओगे, कोई भी सड़क आपको बनी हुई नहीं मिलेगी।
सर, जो आपने कॉलोनी की बात की है, इसी में तो अभी पिछली जो सरकार थी हुड्डा सरकार पर भी यही चीज़ लगी थी कि कॉलोनियाँ काटने के बाद सारा आरोप लगे थे।
देखिए, उसके बाद जनता ने बदलने का काम किया। यदि कोई गलत काम करेगा तो जनता सबक सिखाने का काम करेगी। उन्होंने अगर कॉलोनियाँ काटी हैं तो वहाँ सुनवाई भी किसी के खिलाफ की होगी तो कार्रवाई भी हुई है, लेकिन यहाँ तो कार्रवाई भी नहीं होती। यहाँ कॉलोनियाँ काटने वाले कौन लोग हैं? यहाँ कॉलोनियाँ काटने वाले यमुनानगर के मैं रिकॉर्ड दिखाने की बात करूँगा, यहाँ चार से पाँच अवैध कॉलोनियाँ काटने वाला कौन शामिल है उसमें? उसमें विधायक, उसमें मंत्री, उसमें मेयर और भाजपा के पार्षद शामिल हैं और इसका हिस्सा मुख्यमंत्री तक जाता है। ये रिकॉर्ड की बात है, ये झूठ बात नहीं है, क्योंकि आज की तारीख में आपने देखा होगा कि हर जगह पर सीएम फ्लाइंग आती है, रेड डालती है। मैं पूछना चाहता हूँ यहाँ के मुख्यमंत्री से, प्रदेश के मंत्री से, एमएलए से, यदि सीएम फ्लाइंग रेड डालती है तो मुकदमा दर्ज क्यों नहीं किया गया? उस मुकदमे पर कार्रवाई क्यों नहीं की गई? इसलिए रेड डालने का एक नाटक है, ढोंग है। ये केवल मात्र जब लूट का पैसा मुख्यमंत्री तक नहीं पहुंचता, इनका कमाया हुआ पैसे का हिस्सा मुख्यमंत्री तक नहीं पहुंचता, तो वो रेड डालकर चेक करने के लिए आती है। नगर निगम पर रेड पड़ी, वो कार्रवाई क्यों नहीं? अगर उसके बाद तहसील कार्यालय में रेड पड़ी तो कार्रवाई क्यों नहीं? क्योंकि पैसे देकर रजिस्ट्रियां की जा रही हैं, अवैध कॉलोनियों की रजिस्ट्रियां की जा रही है। इसलिए सब ढोंग है, नौटंकी है। और यहाँ का मुख्यमंत्री जो कहता था कि बड़ा ईमानदार हूँ, सबसे बेईमान व्यक्ति मुख्यमंत्री है। मैं कहूँगा ये अली बाबा और चालीस चोरों की सरकार है, चार सौ चोरों की सरकार है। यहाँ का इनका पन्ना प्रमुख, धन्ना प्रमुख, जितने पदाधिकारी भाजपा पार्टी के हैं, जितने इसमें शामिल है सरकार में, सभी चोर बाजारी में शामिल हो चुके हैं।
जी, जैसे ये तिरंगा लाइट लगाई गई थी पंद्रह अगस्त के समय और कुछ लोगों ने जानकारी मांगी है, तो निगम ने भी पल्ला झाड़ दिया और पीडब्ल्यूडी ने भी कह दिया कि हमने नहीं लगाई, उसको लेकर क्या कहना चाहेंगे आप?
देखिए, उसके लिए ये कहूँगा कि जितने यहाँ पोल लगे हुए हैं सब में भ्रष्टाचार है, जितनी लाइटें लगी हुई हैं सब में भ्रष्टाचार है। और यहाँ तक कि ये तो पोल और लाइट की भ्रष्टाचार की बात कर रहा हूँ मैं, ये लोग तो कुत्तों की नसबंदी में भी सोलह करोड़ रुपए का घपला कर चुके हैं। हरियाणा प्रदेश के अंदर सोलह करोड़ करोड़ रुपए कुत्तों की नसबंदी में ये लोग खा चुके हैं। यमुनानगर के अंदर साढ़े तीन करोड़ रुपए कुत्तों की नसबंदी के लिए इन्होंने घोटाला किया है। जो लोग कुत्तों की नसबंदी के अंदर भी घोटाला कर सकते हैं, वो लाइट, पोल, सड़क, गली या कहें कि कॉलोनी में कहाँ भ्रष्टाचार नहीं करेंगे। ये भ्रष्टाचार में शामिल हो चुके हैं, भारतीय चोर पार्टी के लोग बन चुके हैं, चोर बाजारी में शामिल हो चुके हैं। यदि इनके पास जवाब है तो पहले इस बात का जवाब दीजिए, ये लूट के अंदर जिसमें बैठकर आप बकवास करने का काम करते हैं, ये लूट के अंदर किस पैसे से बना हुआ है? एक भाजपा का व्यक्ति कह रहा था ये हमने मेहनत से इकट्ठा करके बनाया हुआ है। तो मैं कहना चाहूँगा, यदि इतने सच्चे हैं, अगर आप इतने सच्चे और ईमानदार और देशभक्त हैं तो इसको डिस्प्ले करें, इसके ट्रांसपेरेंसी दिखाएँ कि आपका पैसा हर जिले में नहीं, हर जिले, मुख्यालय, तहसील, ब्लॉक के अंदर इस तरह के लूट के अंदर इन्होंने बना लिए हैं, इनका हिसाब देने का काम करें। ये चोरों की सरकार है, इनको भगाने का टाइम आ गया है। मैं कहता हूँ कि अगर कोई दावा करता है कि जी हम बड़ी ईमानदारी से काम कर रहे हैं, सामने बैठकर बात कीजिए। आपके अंदर लगभग चालीस से बयालीस बार आपके पेपर लीक हो चुके हैं, परीक्षा में पैसे लेते हुए आप पकड़े जा चुके हैं, आप रजिस्ट्री घोटाले में शामिल हो चुके हैं। बिना पैसे के कोई काम नहीं होता, इसलिए सीधा सीधा आरोप मुख्यमंत्री पर, मंत्री पर, पूरी भाजपा सरकार पर जनता लगा रही है, सवाल पूछ रही है, आखिर इतना भ्रष्टाचार क्यों?
शिक्षा मंत्री चौधरी कंवरपाल गुर्जर जी कहते हैं कि हम हरियाणा सरकार द्वारा जो गरीब बच्चे हैं उनको फ्री शिक्षा दी जा रही है, उसको लेकर क्या कहना चाहेंगे आप?
देखिए, सरकार की जो गरीब शिक्षा देने की बात थी, एक सौ चौंतीस को ख़त्म करने का काम किया इन्होंने। राइट टू एजुकेशन जो कहते हैं जी हमने लागू किया है, उसके अनुसार अगर करेंगे तो हर प्राइवेट स्कूल में गरीब बच्चे को एडमिशन मिलना चाहिए। लेकिन आप तो प्राइवेट स्कूलों की कठपुतली बन चुके हैं। प्राइवेट स्कूलों में गरीब बच्चों का एडमिशन क्यों नहीं? यदि शिक्षा मंत्री बच, गरीब बच्चों के प्रति इतनी वफादारी ईमानदारी से काम करने वाले हैं, राइट टू एजुकेशन जिसके अकॉर्डिंग नियर बाई जो भी प्राइवेट स्कूल होगा उसमें गरीब बच्चे को एडमिशन मिलेगा, तो एक भी गरीब बच्चे का एडमिशन किसी प्राइवेट स्कूल दिखाने का काम करे। और रही बात, आज प्राइवेट स्कूल कौन चला रहे हैं? शिक्षा मंत्री जी चला रहे हैं, इनके भाजपा के पदाधिकारी चला रहे हैं, इनके चेयरमैन चला रहे हैं, मुख्यमंत्री कुछ उस प्राइवेट स्कूल चलाने का काम कर रहा है। क्यों? पिछले साल जो अभिभावकों को बुक्स के अंदर लगभग पाँच दस पंद्रह हज़ार रुपये में लूटपाट मचाने का काम किया, वहाँ पर भी सीएम फ्लाइंग की रेड पड़ी गई थी, तो उन लोगों के खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं? शिक्षा मंत्री जी से पूछना चाहता हूँ, जो जिम्मेवारी आपने आपको दी गई आपने सही से निभाने का काम नहीं किया, और आप क्या पूरी हरियाणा सरकार बेईमानी में शामिल है, चोर बाजारी में शामिल है, और अब आने वाले टाइम में जनता इनको जवाब और सबक सिखाने का काम करेगी।
जो हरियाणा सरकार है वो किसानों का हितैषी बताती है अपने आप को, पर आज जो ये जीरी के जैसे सीजन गया इसमें पोर्टल की इतनी समस्या आई है किसानों को, एक परचेज को लेकर ही बहुत दिक्कत आई, उसको लेकर क्या कहना चाहेंगे आप?
देखिए, ये पोर्टल ये नौ साल पहले नहीं था। पहले ज़मीन भी कम इतनी थी, पैदावार भी इतनी थी, बड़ी नहीं, लेकिन उसके बावजूद भी पहले यूपी से जो जीरी आती थी वो भी बिक जाती थी और छः साढ़े छः हज़ार रुपये बिका करती थी। लेकिन पोर्टल को लेके आना, ये किसान को समस्या पैदा करने के लिए इन्होंने एक सिस्टम बनाया हुआ ताकि किसान दुखी रहे, व्यापारी दुखी रहे, गरीब दुखी रहे, किसी के हितैषी नहीं, किसानों के सरासर दुश्मन है, किसानों के कभी हितैषी नहीं हो सकते।